अब हम लोग पढ़ेंगे किसी बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के सूत्र का निगमन करना है हम लोगों को, है ना। E बराबर one upon four pi epsilon naught N Q by R square का सूत्र निकालेंगे। ध्यान देना, इसमें एक शब्द आपने पढ़ा, किसी बिंदु आवेश के कारण। जैसे कुछ लोग होते हैं, कहते हैं आपके कारण ये मेरी पेन खो गई, आपके कारण मेरा चप्पल टूट गया क्योंकि हम चल रहे थे, आपने पीछे से लात लगा दिया, होता है ना, आपके कारण ये हो गया वो हो गया। ऐसे ही किसी बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र सिद्ध करना बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टिकोण से। देखिए यहां पर हम दो बिंदु लेंगे, एक बिंदु ए लेते हैं और दूसरा बिंदु बी लेते हैं। बिंदु ए पर Q1 आवेश है और बिंदु बी पर भी Q2। इसके पहले कूलाम के नियम का सूत्र बताया था, एक बिंदु पर Q1 दूसरे बिंदु पर Q2। अब होगा क्या कि यहां से यहां के बीच की दूरी जो है वो आर रख देते हैं। अब देखो इस Q1 के स्थान पर हम रखेंगे प्लस क्यू और इस Q2 के स्थान पर रखेंगे प्लस क्यू नॉट, यानी प्लस, ध्यान देना, प्लस क्यू के कारण प्लस क्यू नॉट का विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है, या प्लस क्यू नॉट के कारण प्लस क्यू का विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब यहां पे हम लिखेंगे कूलाम का नियम, कूलाम के नियम से, और आप जानते हैं कूलाम का नियम होता है एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one into Q two upon R square से। ये सूत्र पढ़े हो। अब होता क्या है इसमें, एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one के स्थान पर क्या है, प्लस क्यू। मैंने देखिए इसके स्थान पर ये माना है, तो जहां पर Q1 है उसके स्थान पर प्लस क्यू रख देंगे, इंटू क्यू टू के स्थान पर plus Q naught upon R square. ये समीकरण हो जाएगा एक। एक सूत्र और हम लोग जानते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का E बराबर होता है एफ अपान क्यू नॉट। ये सूत्र सब लोग पढ़े हो, इसका तिर्यक गुणा कर दें, इसका इसमें करोगे तो हम लोग को मिलेगा एफ बराबर ई इंटू क्यू नॉट, समीकरण दो। अब आप देख रहे हो समीकरण एक और दो का तुलना करोगे, बायां बायां पक्ष बराबर है, है ना? तो जब इसका बायां पक्ष बराबर है तो दायां पक्ष, समीकरण एक और दो की तुलना, एक और दो की तुलना करने पर, तुलना करने, देखो इतना एफ एफ के बराबर है, तो जहाँ ये एफ है, एफ बराबर क्या पड़े हो, ई इंटू क्यू नॉट, तो एफ के स्थान पर ई इंटू क्यू नॉट यहाँ रख दो तो हो जाएगा, इसके स्थान पर क्या रख दोगे, इंटू क्यू नॉट यहाँ पर रख दो, ये हो जाएगा ई इंटू क्यू नॉट बराबर, इस तरफ ये पूरा उतार लो, one upon four pi epsilon naught plus Q into plus Q naught upon R square. ये क्यू नॉट भाग में जाएगा तो Q naught Q naught cancel, हम लोगों को मिलेगा ई बराबर one upon four pi epsilon naught Q by R square. यही है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र। किसी बिंदु आवेश के कारण, ध्यान देना, प्लस क्यू आवेश के कारण प्लस क्यू नॉट का या प्लस क्यू नॉट आवेश के कारण प्लस क्यू का विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। यहाँ पे देखो फैक्ट निकालेंगे, जैसे कूलाम के नियम में आपने क्या लिखा था, F is proportional to Q one into Q two और F is inversely proportional one by R square. वैसे ही इसे लिख सकते हो ई इज प्रोपोर्शनल क्यू। ये समीकरण तीन और ये समीकरण चार। देखो ये किसके प्रोपोर्शनल हो गया, क्यू के, और यही किसके प्रोपोर्शनल होगा, वन अपान आर स्क्वायर के। अब यहाँ से आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर ये चार, ये पांच, ये जो आवेश है जरा ध्यान देना, विद्युत क्षेत्र के तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होता है। यानी आवेश बढ़ेगा तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बढ़ेगा, आवेश घटेगा तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता घटेगा। यहाँ आप देखो, यहाँ पे अगर सूत्र से यहाँ देखो, यहाँ देखो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है आवेश अगर बढ़ेगा तो ई का हो जाएगा, घट जाएगा। लेकिन यहाँ क्या कह रहा है, आवेश बढ़ेगा तो ये क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, आवेश घटेगा तो ये, और दूरी बढ़ेगी तो तीव्रता घट जाएगी, दूरी घटेगी तो तीव्रता बढ़ जाएगा। तो जरा आप लोग फिगर बनाना देखो, इसमें क्या लिखेंगे, माना दो बिंदु ए तथा बी पर उपस्थित आवेश की मात्राएं क्रमशः Q1 तथा Q2। Q1 पर उपस्थित आवेश प्लस क्यू तथा Q2 पर उपस्थित आवेश Q नाट एक दूसरे से स्मॉल आर दूरी पर स्थित हैं, तो इनके बीच लगने वाला प्रतिकर्षण बल, प्रतिकर्षण बल, फिर उसके बाद कूलाम के नियम से ये अपना लिखना है। फिगर बनाइए।